Hello friends, Bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि Tally Prime के अंदर F11 में अकाउंटिंग फीचर्स में इनेबल cost center वाले ऑप्शन को कैसे इनेबल करते हैं। तो सबसे पहले F11 में जाएंगे और यहाँ पे अकाउंटिंग के मेंटेन अकाउंट्स फर्स्ट ऑप्शन को यस करेंगे और इसके बाद इनेबल कॉस्ट सेंटर्स को यस कर देंगे। यस करने के बाद एंटर करते हुए एक्सेप्ट करेंगे और गेटवे ऑफ टैली में आ जाएंगे। सबसे पहले जाएंगे क्रिएट्स के अंदर। क्रिएट में यहाँ पे आएगा शो मोर के अंदर जाना है और फर्स्ट ऑप्शन आता है कॉस्ट कैटेगरी। कॉस्ट कैटेगरी का मतलब होता है कि मेन कॉस्ट क्या है। जैसे यहाँ मैं सैलरी बना रहा हूँ, भाई सैलरी किन किन को देनी है, तो मेन यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी बन जाएगी सैलरी। इसके बाद एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। फिर cost center बनेगा यहाँ पे। तो cost center में सबसे पहले यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे जो अभी बनाई थी सैलरी। इसके बाद cost center का मतलब होता है कि ये सैलरी किन को देना है, तो जिन पर्सन को ये सैलरी देंगे उन पर्सन के यहाँ नाम लिखेंगे। जैसे पहले अनिल हो गया, दूसरा अजय हो गया, तीसरा यहाँ पे विजय हो गया और लास्ट यहाँ पे राजीव हो गया। इसके बाद लेजर्स में जाएंगे और सैलरी का लेजर बनाएंगे। सैलरी अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज और एंटर करते हुए एक्सेप्ट कर देंगे। फिर गेटवे ऑफ टैली में जाएंगे, वाउचर्स में जाएंगे और F5 में जाके पेमेंट की एंट्री यहाँ पे करेंगे। अकाउंट में टाइप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे केस मैं सेलेक्ट कर दूंगा। नेक्स्ट यहाँ पे सैलरी सेलेक्ट करेंगे, अमाउंट लिखेंगे। जैसे ही अमाउंट लिखेंगे एंटर करते यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी पूछ रहा है जिसमें अपन सैलरी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे cost center में सबके नाम सेलेक्ट करेंगे। जैसे अजय है, अजय की सैलरी लिखेंगे। ऐसे ही अनिल, अनिल की सैलरी लिखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पे राजीव और राजीव की सैलरी लिख देंगे और लास्ट यहाँ पे विजय सेलेक्ट करके विजय की सैलरी लिख देंगे और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। तो इस प्रकार से F11 के इनेबल cost center वाले ऑप्शन में जाके अपडेट किया जाता है।